बाबा नंद सिंह जी महाराज सुबह सुबह नित्यनेम खत्म करने के बाद सैर करने निकल गए, वॉक करने निकल गए। रास्ते में देखा हरहट, हरहट भी तू तू करे शब्द है ना। हरहट कहते हैं जो बैल कुएं के आसपास घूमकर पानी बाहर खींचते हैं। दो बलद बैल पानी खींच रहे हैं, बेहाल, ताकत नहीं है शरीर में, थक चुके हैं, पर हैंटर मार मार के उसे चलाया जा रहा है। उन्हें बाबा जी को तरस आ गया, पास में गए, अपनी छड़ी थी हाथ में, दोनों बैलों के सर पे लगाई और वो दोनों वहीं मर गए, चढ़ाई कर गए, उनकी मुक्ति कर दी। सेवादार सब हैरान हो गए, बेनती कि बाबा जी ये क्या कौतक है। तो जो बात बाबा नंद सिंह जी ने बताई वो ध्यान से सुनिए कि ये प्रगट गुरां की देह है, जिस जिसने भी इसे किताब समझने की भूल की है उसके साथ क्या होता है। बाबा जी कहने लगे ये दोनों पाठी थे, पाठी। अगर कोई पाठी सुन रहा है ना, जो गुरु साहब जी के पाठ करते हैं, तो ये दो तीन साखियां बड़े ध्यान से श्रवण कीजिए आप लोग। कहने लगा ये दोनों पाठी थे पिछले जन्म में, संगत से माया लेके अखंड पाठ किया करते थे संगत का, पर क्या किया करते थे, दो गलतियां बहुत बड़ी किया करते थे। जैसे उन्हें लगता था ये गुरु किताब है, गुरु ग्रंथ साहिब जी नहीं, तो क्या भूल किया करते थे। एक तो उस जमाने में लाइट नहीं हुआ करती थी साध संगत जी, लाइट नहीं थी, तो मिट्टी के तेल से दिए जलाते थे, बिना हाथ धोए पाठ करने बैठ जाते थे और मिट्टी के तेल के गंदे हाथ अंगों को लगाया करते थे गुरु साहिब जी। दूसरी भूल, संगत से माया ले लेते थे पाठ करने के, पर पाठ करते नहीं थे, अंगों को ऐसे ही पलटा देते थे। बाबा महा हरनाम सिंह जी के वचन ध्यान देना साध संगत जी, कि जो आदमी गुरु साहिब जी के अंगों को बिना पाठ किए पलटाता है, यह कोई किताब नहीं है कि कहीं से भी पढ़ लो, कहीं से भी खत्म कर दो, कहीं से भी शुरू कर दो, यह प्रत्यक्ष प्रगट गुरा की देह है। जो जो भी बिना पढ़े अंगों को इस तरह से पलटाता है ना, अगला जन्म उसे ऐसा मिलता है जिसके अंग नहीं होते। आप देखते हो ना कई लोगों के अंग नहीं होते। जो अंगों को छोड़ेगा गुरु उसको सजा मिलती है कि उसके अंग छोड़ दिए जाते हैं। बाबा नंद सिंह जी कहने लगे एक तो मिट्टी के तेल के हाथ अंगों को लगाते थे, दूसरा अंगों को छोड़ देते थे। इन्हें दरगाह से यह सजा मिली, बैल बनकर घूम रहे। चौरासी की सजा मिली है, चौरासी लाख जोनियों तक भटकते रहेंगे ये। ध्यान देना साध संगत जी, ये कागज नहीं, ये पत्थर नहीं, ये स्याही नहीं, ये जिल्द नहीं, ये प्रगट गुरा की देह है। गुरु अर्जन देव जी ने जिस वक्त हमें ये गुरु ग्रंथ साहिब जी दिए ना, एक शब्द का उच्चारण किया, दूसरा शब्द आओ सब मिलकर पढ़े, पोथी परमेश्वर का थान। ये पोथी नहीं है, इसे पोथी मत समझना, ये परमेश्वर है। आओ सब मिलकर गान करें।